अगर आपका कभी भी Ceiling fan ख़राब होता है तो आप यही सोचते हैं कि इसकी जो बाइंडिंग है वो ख़राब हो गई है, इसीलिए हमें इसकी बाइंडिंग को कराना चाहिए, तभी ये पंखा सही होगा। लेकिन ऐसा हर टाइम नहीं होता है, और भी कोई फॉल्ट होते हैं जो फ़ैन में आ जाते हैं बिना बाइंडिंग के भी और वो स्टार्ट नहीं होता है। तो जैसे ही आपकी बाइंडिंग ख़राब हुई, आप दुकानदार के पास लेके चले जाते हैं और दुकानदार क्या करता है, आपके सामने सीरीज़ लैंप से चेक करके भी दिखा देगा और चेक करने के बाद आपसे कहेगा इसकी बाइंडिंग ख़राब है और पूरी बाइंडिंग नहीं होगी, इसके लिए आपको इतना चार्जेस लगेगा। तो आप क्या करते हैं, उतना चार्ज उसको देते हैं और उसको फ़ैन को उसके पास दे के चले जाते हैं। फिर एक या दो दिन में उसको फ़ैन को लेने आते हैं। इसके बाद जब आप चले जाते हैं तब दुकानदार उसको फ़ैन को खोलेगा और उसमें देखता है, अगर उसमें जो स्टार्टिंग वाइंडिंग है वो सही है और जो रनिंग वाइंडिंग है वो ख़राब हुई है, तो वो सिर्फ जो रनिंग वाइंडिंग है उसको ही बाइंड करेगा और वो स्टार्टिंग वाइंडिंग है वो छोड़ देगा, और लेकिन आपसे पैसे जो है वो पूरी बाइंडिंग के ले लेगा। और कभी-कभी क्या होता है, जो बाइंडिंग से जो वायर निकलते हैं बाहर पंखे के साइड जो कनेक्शन देते हैं, तो कभी-कभी वो वायर्स भी हीट होके ख़राब हो जाते हैं या उसमें कार्बन आ जाता है, तो सिर्फ वो ही ख़राब होते हैं और पूरी बाइंडिंग सही रहती है। तो वो तब भी क्या करेगा, आपसे वायर डाल देगा सिर्फ, और आपसे पैसे तो उसने पूरे ले लिए, तो वो आपको नहीं बताएगा कि इसमें हमने वायर अकेले डाले, वो यही बोलेगा कि हमने पूरा बाइंड किया है। और कभी-कभी क्या होता है, ये जो एक जो कॉयल होती है, जैसे रनिंग वाइंडिंग है, तो उसमें एक आध सर्किट ख़राब हो जाता है, कहीं पर एक दो कॉयल जो ख़राब हो जाती हैं, तो वो उसको अकेले कर देगा बाइंड, उसको ही अकेला बाइंड करेगा, पूरा पूरी बाइंडिंग को बाइंड नहीं करेगा। तो उससे भी आपसे चार्जेस पूरा ले लेगा और कहेगा कि पूरी बाइंडिंग की है। तो आपको इसी चीज़ से सावधान रहना है जिससे आप बेवकूफ़ ना बने। अगर आप नई बाइंडिंग कराना चाहते हैं तो कब कराना चाहिए, ये सब चीज़ें आपको पहले चेक कर लेना चाहिए, तभी आपको फ़ैन को बाइंडिंग के लिए भेजना चाहिए। तो आपको हम वही बताने वाले हैं कि आपको कैसे चेक करना है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम आपको इसी प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये एक फ़ैन है और इसको हमें चेक करना है कि इसमें क्या फॉल्ट है, क्योंकि ये फ़ैन जो है वो चल नहीं रहा है, ख़राब है। तो वही हम आपको इसमें चेक करके बताने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने ये बाइंडिंग के वायर्स हैं, इनको निकाल लिया है और उसके साथ जो इसका जो series board होता है, हमारा series board है, इसमें हमने वायर को लगा लिया है। और इससे हम क्या करेंगे, series board को जो अभी ऑफ है तो हम इसको ऑन कर लेंगे। ऑन करने के बाद हमें क्या करना होगा, जो वायर्स हैं सबसे पहले हम वायर्स को शॉर्ट करके देखेंगे कि ये जो वायर है वो सर्किट बनना है या नहीं बनना है। शॉर्ट होगा तो ये जो बल्ब है बहुत तेज़ जलेगा, जितने इसकी कैपेसिटी है उतने हिसाब से जो बल्ब है वो जलेगा। तो इसी हिसाब से हमें इसको फ़ैन को चेक करना है। तो देखिए अभी हम एक ही हाथ से काम कर रहे हैं, एक से वीडियो बना रहे हैं, तो थोड़ा वीडियो हिलेगा।
तो देखिए यहाँ पर हमने जो एक वाइंडिंग देखी है, जो ब्लैक ब्लैक वायर हैं उनको देखा है, तो ये जो हमारा बल्ब है वो ग्लो हो रहा है, इसका मतलब है ये वाइंडिंग है वो सही है, ठीक है। और अब ये हमारे दो वायर हैं लाल लाल रंग के, रेड कलर के दोनों वायर हैं, ये हमारी दूसरी वाइंडिंग है। तो अब हमें इसको चेक करना है। तो देखिए यहाँ पर जब हम इसको लगा रहे हैं तो जो बल्ब है वो नहीं जल रहा है, ये हमारा जो वाइंडिंग है वो शॉर्ट ख़राब दिखा रहा है, ओपन दिखा रहा है। तो इसका मतलब है ये वाइंडिंग ख़राब है। तो दुकानदार आपसे यही कहेगा कि आपको वाइंडिंग है वो दूसरी कराना चाहिए, पूरी वाइंडिंग दोबारा होगी, इसकी वाइंडिंग ख़राब हो गई है। तो लेकिन अब हम आपको इसमें खोल के दिखाते हैं तो कैसे दुकानदार है वो आपको बेवकूफ़ बना देता है और आपसे पैसे पूरे ले लेता है और वाइंडिंग पूरी करके नहीं देता है। तो देखिए इसके फ़ैन को खोलने के लिए सबसे पहले ये कनेक्टर है ना, इसमें एक नट लगा हुआ होता है, तो उसको आप आसानी से खोल लें। तो इसको खोल आसानी से खुल जाता है, इसमें कोई वो नहीं है। और आप यह ध्यान रखें, जब भी आप अगर पहली बार पंखा खोल रहे हैं तो आप ध्यान रखें कि जो भी हम कनेक्टर खोल रहे हैं उसको वहीं पर लगाना है, ध्यान रखना चाहिए इस चीज़ का, जिससे आप कोई भी भूले ना उसमें। तो उसके बाद जो हमारा ये पाइप लगा हुआ है, उसके बाद ये नट लगा हुआ है, इसको भी हमें खोल लेना होगा। तो इसको खोलने के बाद हमें जो पाइप है उसको बाहर निकाल देना होगा। देखिए यहाँ पर जो नट है वो हम निकाल लेंगे। हम एक हाथ से काम कर रहे हैं तो अभी जल्दी से नहीं कर पा रहे, सही से नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने पाइप को ऐसे निकालेंगे तो ये पाइप निकल जाएगा। इसके बाद हमारा जो फ़ैन है सिर्फ वही बचेगा। तो देखिए यहाँ पर ये फ़ैन की मोटर बची हुई है। अब हमें क्या करना होगा, ये जो फ़ैन है इसको खोलना होगा, ओपन करना होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले ये जो साइड में नट लगे होते हैं इसके, उनको निकालना होगा। तो अभी हमारे एक पार्टनर आए हैं, वो खोल रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो नट लगे होते हैं इसको खोल लेंगे, इसका जो नीचे का कवर है उसको निकाल देंगे। और उसके बाद जो हमारे तीन नट लगे होते हैं जो पंखे की बॉडी को एक साथ कनेक्ट करते हैं, उन तीनों नटों को हमें आसानी से खोल लेना होगा। तो ये बहुत ही आसानी से खुल जाते हैं, आप पेचकस की सहायता से इसको आसानी से खोल सकते हैं। तो देखिए इसके खोलने के बाद अब हमें क्या करना होगा, इस पंखे को जो है ये वाली जो रोड निकली हुई है ऊपर जहाँ से बाहर निकल रहे हैं, इसको ज़मीन पर ठोकेंगे तो इससे जो बेयरिंग रहती है ना, बेयरिंग से इसकी जो शाफ्ट है वो निकल जाएगी, इससे तभी जो फ़ैन है वो ओपन होगा। तो हमें इस प्रकार से इसको पकड़ना है और इसको ज़मीन में थोड़े से ज़ोर से ठोकना है, जिससे जो बेयरिंग है वो हमारे जो कवर है उससे निकल जाए। तो देखिए यहाँ पर जो बेयरिंग है वो ऐसे ठोकेंगे कि जो हमारे जो वायर्स हैं वो उसमें कटे ना, इतना ही हमें कवर को तब करना है। फिर उसके बाद हमें वायर्स को भी सही करना होता है, फिर हम उसको निकालते हैं कवर को। तो देखिए जब हमने जो बेयरिंग से कवर को निकाल लिया है, उसके बाद ये होल है, वहाँ से ये वाइंडिंग के जो वायर्स हैं उनको हमें ऊपर की साइड निकालना होगा।
तो ये हमें आसानी से निकाल लेना होगा, जिससे हम ऐसे निकालें कि जिससे जो वाइंडिंग के वायर हैं वो वहाँ से खिंचे ना, हमारी ख़राब ना हो। तो देखिए यहाँ पर हम चारों वायर्स को निकाल लेंगे और निकालने के बाद फिर हमें जो पंखे के कवर है उसको भी निकालना होगा। दोस्तों अगर आप इलेक्ट्रीशियन हैं तब तो आपको हमेशा घर पर चेक करके ही ले जाना चाहिए फ़ैन को मार्केट, क्योंकि आपको पता है बाइंडिंग कराने जा रहे हैं। अगर आप घर पर खोल के देख लेंगे तो उसमें कुछ नहीं जाएगा। बाइंडिंग ख़राब आप पहले ही मान चुके हैं बाइंडिंग ख़राब है, तब तो बाइंडिंग कराना ही है दूसरी। तो अगर आप खोलेंगे तो उससे कोई नुकसान नहीं होगा। अगर हो सकता है बाइंडिंग सही हो तो उससे आपका फ़ायदा भी हो सकता है। तो देखिए दोस्तों, जब हम फ़ैन को इस प्रकार से खोल लेंगे तो यहाँ पर देखिए जो हमारा फ़ैन है उसकी स्टार्टिंग वाइंडिंग तो बिल्कुल सही है, लेकिन जो हमारी रनिंग वाइंडिंग थी उसमें एक जगह पर ये देखिए यहाँ पर इन दोनों कॉइल्स के बीच में यहाँ पर शॉर्ट्स, यहाँ पर वाइंडिंग को जला दिया है, इसीलिए ये वाइंडिंग है वो ओपन बता रही थी। तो इसमें ही क्या करता है दुकानदार, क्या करेगा, ये जो दोनों वाइंडिंग है ये यहाँ पर दोनों कनेक्टर हैं, यहाँ इसी को चेंज कर देगा, पूरी वाइंडिंग को आपकी नहीं करेगा, सिर्फ इसी दोनों वाइंडिंग को वो कर देगा, दोनों कॉइल्स को डाल देगा। इससे क्या होगा, ये उसका आपको बीस रुपये का भी वायर नहीं लगेगा उसका, और आपका फ़ैन जो है वो सही करके दे देगा, और आपसे पैसे हैं उसने बहुत सारे ले लिए हैं जो पूरी बाइंडिंग के हैं। तो यही आपको चेक करना है। तो देखिए हम दिखा देते हैं आपको। तो देखिए यहाँ पर ये जो कॉइल्स है, ये कॉइल में स्पार्क हुआ है, ये कॉइल जली हुई है। तो दोस्तों आपको यही चीज़ चेक करना है। तो देखिए अगर इसमें स्टार्टिंग वाइंडिंग ख़राब है तब तो ठीक है, तब तो वो पूरी वाइंडिंग उसको करना ही पड़ेगा। अगर इसमें रनिंग वाइंडिंग ख़राब है तो वो स्टार्टिंग वाइंडिंग को नहीं करेगा, सिर्फ रनिंग वाइंडिंग को कर देगा। और इसमें देखिए ये जो वायर्स आ रहे हैं, जो चारों वायर आ रहे हैं, तो वो हमारे दो प्राइमरी वाइंडिंग के आ रहे हैं जो स्टार्टिंग वाइंडिंग है, और दो रनिंग वाइंडिंग के आ रहे हैं। तो कभी-कभी क्या होता है इसमें कार्बन भी आ जाता है, ये वायर हैं वो थोड़े हीट हो जाते हैं तो कार्बन आ जाते हैं यहाँ पर, तब भी ये जो जो वाइंडिंग है वो हमारी डिस्कनेक्ट दिखाती है। तो वो क्या करता है, ये वायर को रिप्लेस कर देता है और आपको फ़ैन को दे देता है। लेकिन यहाँ पर देखिए ये जो फॉल्ट है वो जो रनिंग वाइंडिंग है उसी में है, तो वो सिर्फ ये दो कॉइल को आपको बाइंड करेगा, एक इस कॉइल को और इस कॉइल को। इसके बाद वो आपको फ़ैन को करके दे देगा, आप उसका खर्चा भी नहीं लगेगा और आपसे पैसे वो ज़्यादा ले लेगा। तो देखिए दोस्तों इसी प्रकार से आपको सावधान रहना है। तो अगर आपको लगे कि इसमें जो है हमें पूरा बाइंड कराना है, आप इसको घर पर नहीं कर सकते, तो आपको क्या करना होगा, जो प्राइमरी वाइंडिंग है, क्योंकि आपको पैसा तो उसको पूरा देना है और ये थोड़ी वाइंडिंग है जो पुरानी भी हो गई है तो ये ख़राब भी हो सकती है जल्दी। तो आपको क्या करना है, इस जो वाइंडिंग है, जो जो स्टार्टिंग वाइंडिंग है उसके वायर्स को आपको काट देना है। तो आप अगर उस वाइंडिंग को काट देंगे तो वो क्या करेगा, सभी जो प्राइमरी वाइंडिंग भी करेगा और जो स्टार्टिंग वाइंडिंग है उसको भी करेगा और रनिंग वाइंडिंग को भी पूरा करेगा। तो अगर आप यहाँ पर ये दोनों कॉइल्स को डाल सकते हैं तो डाल दें, नहीं तो आप इसका क्या करें, ये जो जो अंदर वाली जो वाइंडिंग है उसको काट दें, जगह जगह काट दें, जिससे वो क्या है पूरी वाइंडिंग को आपको नई करके देगा। तो इससे आपका भी नुकसान नहीं होगा और जो वाइंडिंग है वो जल्दी ख़राब नहीं होगी, क्योंकि नई वाइंडिंग हो जाएगी तो वो कुछ टाइम तक चलेगी। अगर ये वाइंडिंग पुरानी ही रहेगी तो ये इस वाइंडिंग की वजह से हीट हुई होगी या कुछ दिन से चल रही है तो वो ख़राब भी हो सकती है। या तो आप पहले इससे बात कर लें कि आ, हमारा इतना इतनी वाइंडिंग ख़राब है, इस इतने कॉयल को डालना है तो आप उसका कितना पैसा लेंगे। अगर वो एग्री हो रहा है तब तो ठीक है, और नहीं हो रहा है तो आपको इसी प्रकार से क्या है ये वाइंडिंग है वो काट देनी चाहिए, जिससे ये वाइंडिंग है वो नई की नई हो जाए, जिससे जो दुकानदार है आपको बेवकूफ़ नहीं बना सकता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आप इसी प्रकार की हेल्पफुल वीडियो चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। और आप सोलर प्लांट से रिलेटेड और इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस से रिलेटेड और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर इस प्रकार की बहुत सारी वीडियो डली हुई हैं, आप जाके देख सकते हैं। और अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको उस टॉपिक पर वीडियो प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही।